ਲੁਧਿਆਣਾ ਵਿਖੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਸੀਨੀਅਰ ਨੇਤਾ ਮਹੇਸ਼ਇੰਦਰ ਸਿੰਘ ਗਰੇਵਾਲ ਨੇ ਰੇਲ ਬੰਦ ਹੋਣ ਤੋਂ ਇੰਡਸਟਰੀ ਨੂੰ ਹੋ ਰਹੇ ਨੁਕਸਾਨ ਦੇ ਲਈ ਪੰਜਾਬ ਅਤੇ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਰਵੱਈਏ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਠਹਿਰਾਇਆ। ਗਰੇਵਾਲ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਦੋਨਾਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਆਪਸ 'ਚ ਫਿਕਸ ਮੈਚ ਖੇਡ ਰਹੀਆਂ ਹਨ, ਜਿਸ ਨਾਲ ਪ੍ਰਸਿੱਧ hosiery, auto parts, hand and tools industries ਨੂੰ ਨੁਕਸਾਨ ਸਹਿਣਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼੍ਰੀ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਕੰਟਰੋਲ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਸਰਕਾਰ ਦੁਆਰਾ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਲੈਣ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਨਿੰਦਾ ਕੀਤੀ, ਜਿਸ ਦੀ ਕਮੇਟੀ 'ਚ ਕਿਸੇ ਸਿੱਖ ਨੂੰ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ।
ਦੇਖੋ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਬੜੀ ਸਪਸ਼ਟ ਕਹਿਣੀ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਪੰਜਾਬ ਨਾਲ ਨਾ ਕਾਂਗਰਸ ਇਮਾਨਦਾਰ ਰਹੀ, ਨਾ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਰਹੀ। मैं ये बात स्पष्ट करनी चाहता हूँ कि जहाँ तक पंजाब का संबंध है, पंजाब के साथ ना कभी इंसाफ कांग्रेस ने किया है, ना इंसाफ अब भारतीय जनता पार्टी कर रही है। वो ये नहीं समझते कि ये बॉर्डर स्टेट है, बड़ी सेंसिटिव स्टेट है। यहाँ पर ऑलरेडी ਬਾਹਰਲੀਆਂ शक्ति दो तीन बारी हमले कर चुके हैं। करतार अपना पठानकोट एयरबेस पे हमला हुआ दो महीने पहले, जो चार पांच पाकिस्तान से आ रहे आतंकवादी ढेर किए गए बॉर्डर पर, वो बात हुई। और कई दफ़ा उनके ड्रोन फड़े हैं जो हथियार इधर लाते हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को बहुत सुहृदता से चाहिए कि पंजाब को तो आर्थिक पैकेज दें, जो कोरोना की वजह से और जो किसान मूवमेंट की वजह से पंजाब का आर्थिक नुकसान हुआ है, स्पेशल पैकेज देके पंजाब की फाइनेंशियली हेल्प करें इसकी रिहेबिलिटेशन के लिए, यहाँ जॉब प्रोवाइड करने के लिए। ये बड़ा महंगा सौदा पड़ेगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को अगर उन्होंने पंजाब में कोई आर्थिक नुकसान पहुंचाना चाहा तो। देखो, सबसे परेशान हर Punjabi है, क्योंकि पंजाब की आर्थिकता को बहुत बड़ी चोट लगी है और चोट लगी है दिल्ली की सरकार की और पंजाब की सरकार की नाकामयाबी से। अगर वो ये जो किसानी का मसला है इसको तुरंत हल कर देते तो ये स्थिति नहीं आनी थी। अब क्या बात हुई हुई है, माल गाड़ियाँ के ना चलने से खाद नहीं आ रही, कोला नहीं आ रहा, पावर प्लांट बंद हो रहे हैं, ट्रेड ख़त्म हो रही है, जो इंडस्ट्री है वो ख़त्म हो रही है, क्योंकि इंडस्ट्री को जो स्टील है सारा बल्लभगढ़ यार्ड में उतर रहा है, उधर से बाई रोड लाना पड़ता है। इसी तरह जो डीएपी और यूरिया है वो भी सारा हरियाणा में उतर रहा है, वहाँ से बाई रोड आ रहा है और तकरीबन एक सौ दो सौ रुपये क्विंटल महंगा बिक रहा है। तो मैं समझता हूँ कि जो दिल्ली की सरकार और पंजाब की सरकार आपस में फ्रेंडली मैच खेल के गाड़ियाँ नहीं चलने दे रही, वो पंजाब के हित के ख़िलाफ़ है। पंजाब की किसानी के साथ साथ पंजाब का व्यापार और इंडस्ट्री बचाना भी उतना ही ज़रूरी है जितना पंजाब की किसानी को बचाना ज़रूरी है। तो ये मसला तुरंत हल करके, जो दिल्ली की सरकार कह रही है, जो रेलवे बोर्ड कह रहा है कि हम तुरंत गाड़ियाँ चलाएंगे, उसके बावजूद वो नहीं चला रहे, कहीं ना कहीं उनकी सोच पर शक उठता है। तो मैं समझता हूँ कि उनको और देरी नहीं करनी चाहिए। देरी के साथ पंजाब के अमन और शांति को बहुत बड़ा खतरा है।
देखो, मैं समझता हूँ कि बहुत दुख की बात है कि जो पाकिस्तान की सरकार ने सिखों के अंदरूनी मामले, सिख मामले, धार्मिक मामलों में दखल दिया है। ये दुनिया में कहीं भी नहीं हुआ कि किसी एक धर्म का जो धर्म स्थान हो उसका प्रबंध उस धर्म के लोग ना करें और गैर धर्मी लोग करें। अगर ये कोई मक्का मदीना का कल कोई गैर मुस्लिम इंतज़ाम करे, मेरा ख्याल कोई मुसलमान इसको पसंद नहीं करेगा। इसी तरह ही जो उन्होंने पाकिस्तान सरकार ने वो बोर्ड बनाया है, उसमें एक भी सिख मेंबर नहीं है। ये जाहिर करता है कि वो सिखों को चोट लगाना चाहते हैं, वो अपनी राजनीति करना चाहते हैं और सिखों को नीवा दिखाना चाहते हैं। और मैं मांग करता हूँ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से भी और पाकिस्तान गवर्नमेंट को भी ये मैटर टेक अप करके तुरंत, बेहतर तो होगा कि अगर ये एसजीपीसी को को ही प्रबंध साम देना चाहिए, क्योंकि कॉरिडोर खुला है, उधर से दिल्ली जाके सेवादार उसको मैनेज कर सकते हैं। अगर पाकिस्तान की गवर्नमेंट इस बात के लिए तैयार नहीं तो कम से कम वो पाकिस्तान से गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी को इसका इंतज़ाम तुरंत संभाले।
ਲੁਧਿਆਣਾ ਤੋਂ ਸੁਰਿੰਦਰ ਸੋਨੀ report.
All world open challenge world famous Mian Rahmat Ali ji, ਜੋ ਕਰਨਗੇ ਤੁਹਾਡੀ ਹਰ ਸਮੱਸਿਆ ਦਾ ਹੱਲ। ਸਪੈਸ਼ਲਿਸਟ ਵਸ਼ੀਕਰਨ, ਲਵ ਮੈਰਿਜ, ਲਾਟਰੀ ਨੰਬਰ, ਮਨ ਚਾਹਿਆ ਪਿਆਰ, ਕਰਜ਼ੇ ਤੋਂ ਛੁਟਕਾਰਾ, ਵਿਦੇਸ਼ ਯਾਤਰਾ, ਕੀਤਾ ਕਰਾਇਆ, ਸੌਤਨ ਦੁਸ਼ਮਣ ਤੋਂ ਛੁਟਕਾਰਾ, ਖੂਨ ਦੇ ਛਿੱਟੇ ਆਉਣੇ, ਪਤੀ ਪਤਨੀ ਚ ਅਣਬਣ। ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਨਿਰਾਸ਼ ਹੋਏ ਲੋਕ ਇੱਕ ਵਾਰ ਜ਼ਰੂਰ ਫੋਨ ਕਰੋ। ਹਰ ਸਮੱਸਿਆ ਦਾ ਹੱਲ ਸਿਰਫ 21 ਘੰਟਿਆਂ 'ਚ 101% ਗਰੰਟੀ ਨਾਲ। ਉਮੀਦ ਦੀ ਆਖਰੀ ਕਿਰਨ ਮੀਆਂ ਰਹਿਮਤ ਅਲੀ ਜੀ, ਇੱਕ ਵਾਰ ਫੋਨ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੋ 78772 45655।